हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक नई वीडियो में। प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे दोस्तों, बीएन मंडल विश्वविद्यालय की सभी अपडेट पर हम लोग काफ़ी बारीकी से चर्चा करने वाले हैं, तो अंत तक हमारे साथ बने रहोगे। और चैनल पर अभी तक नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपके विश्वविद्यालय एवं कॉलेज की न्यूज़ सबसे पहले आपके मोबाइल तक पहुंचाने का काम किया जाता है। तो प्यारे दोस्तों, इतने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं आपको इस चैनल के माध्यम से, तो सब्सक्राइब करना तो बनता है यार। साथ ही साथ Description में जो है टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ भी आप सभी छात्रों को ऐड हो जाना है, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे आपको पीडीएफ बिल्कुल निःशुल्क मिले।
प्यारे दोस्तों, वीडियो प्रारंभ करने से पहले यानी कि 2 जनवरी 2022 का कुछ पेपर कटिंग देख लेते हैं। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को भली भांति पता है, आज के इस वीडियो में आप सभी जानोगे कि आपका admitcard ऑफलाइन या ऑनलाइन download होगा। दूसरी बात, आप सभी का exam center list कहाँ पे दिया है, exam center कहाँ पे पड़ा है। तीसरी बात जानोगे कि आप, जी हाँ, आपका परीक्षा रूटीन क्या रहने वाला है। तो सभी बिंदुओं पर हम काफ़ी बारीकी से स्टेप बाय स्टेप बात करने वाले हैं, तो बने रहोगे हमारे साथ अंत तक सभी छात्र छात्राएं। आज के पेपर में दिया गया है bnmu। bnmu की जैसे ही बात आती है तो इसकी खूबसूरती को जो है कहीं ना कहीं इनका सेशन जो सेशन जो विलंब चल रहा है ये बढ़ा देती है, ठीक है। और इसमें नुकसान किसको होता है? छात्रों को। और उनकी इनकी भरपाई, इन नुकसान की भरपाई कौन करता है? तो आपका bnmu नहीं करता, छात्र को खुद करना पड़ता है, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों, आज के बाद इस वीडियो में काफ़ी कुछ हम लोग चर्चा करने वाले हैं। सत्र नियमितीकरण को लेकर चलता रहता है आंदोलन, और सत्र को जैसे ही पटरी पर लाया गया था, परंतु कोरोना जो है आके फिर से छत विछत कर दिया, ठीक है। प्यारे दोस्तों, जैसे कि आप सभी को पता होना चाहिए, तेरह जनवरी से पार्ट टू का एग्जाम प्रारंभ है। सुपौल, सहरसा, मधेपुरा जिलों में जो है स्नातक पार्ट टू की परीक्षाएं शुरू हो जाएंगी। बात रहा admitcard का, तो admitcard जो है आप सभी ऑनलाइन download कर पाओगे। ऑनलाइन download करने की जब बात आती है तो इस चैनल के माध्यम से हम आपको बिल्कुल लाइव, जी हाँ, live online admitcard download करके दिखाएंगे। तो बने रहना है हमारे साथ अंत तक। और आप सभी के एग्जाम को कुल मिला के आप सभी को 10 दिन बचा है। 10 दिन में आप भी यदि टॉप करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से कल से जो है वही प्रश्न आप सभी के सामने लाया जाएगा जो आपके एग्जाम में हूबहू देखने को मिलते हैं। सर्वप्रथम हम लोग जानेंगे आपका एग्जाम जो है किस किस तिथि को होने वाली है। इसके बाद प्यारे दोस्तों आगे की बात करते हैं। तो आइए वीडियो को अंत तक बने रहना है, स्किप नहीं करना है, ठीक है।
दोस्तों, हम लोग काफ़ी स्टेप बाय स्टेप अपने एग्जाम प्रोग्राम यानी कि रूटीन को समझने वाले हैं, और इसमें भी कतई कहीं दिक्कत होता है आपको तो मुझे कमेंट करके बताना। आपकी समस्या का समाधान हमेशा से किया जाता रहा है और आगे भी करता रहूँगा। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, programme for degree part two honours and general या सब्सिडरी एग्जामिनेशन 2021। आपका जो ऑनर्स पेपर है उसे कुल मिला के चार ग्रुप में बांटा गया है, ए बी सी डी, ठीक है। तो जानते हैं आपका जो ऑनर्स पेपर वो कौन से ग्रुप में है।
तो पहले ग्रुप डी की बात करते हैं। ग्रुप डी में जो है रखा गया है फिजिक्स को, फिजिक्स ऑनर्स वाले बच्चों को, हिस्ट्री को, बोटनी को, जूलॉजी को, मैथमेटिक्स। जब यहाँ मैथमेटिक्स की बात आती है तो कुछ बच्चे आर्ट्स वाले भी मैथमेटिक्स ऑनर्स रखे हैं, कुछ साइंस वाले भी मैथमेटिक्स ऑनर्स रखे हैं, तो इन दोनों को जो है ग्रुप डी में ही रखा गया है। Geology, statistics, arts and science एवं कॉमर्स, कुल मिला के आठ ऑनर्स पेपर को जो है ग्रुप डी में रखा गया है। तो ग्रुप डी की बात करें सीधी तौर पे तो साइंस का अधिकांश सब्जेक्ट ऑनर्स पेपर जो है आपको ग्रुप डी में ही देखने को मिलेगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बोटनी, जूलॉजी। इसके बाद हम बात करते हैं ग्रुप सी की। तो ग्रुप सी में जो है पॉलिटिकल साइंस को रखा गया है, साइकोलॉजी को रखा गया है, ज्योग्राफी को रखा गया है, होम साइंस और एंथ्रोपोलॉजी। तो कुल मिला के पांच ऑनर्स पेपर को जो है ग्रुप सी में रखा गया है। इसके बाद ग्रुप बी में जो है सोशियोलॉजी को रखा गया, economics, rural economics, Hindi, Maithili, English, Sanskrit, Urdu, Persian, Bengali. कुल मिला के दस ऑनर्स पेपर को ग्रुप बी में रखा गया है। तो ग्रुप बी वाले बच्चे एक बार फिर से देख लीजिए, सोशियोलॉजी, इकोनॉमिक्स, रूरल इकोनॉमिक्स, इसके बाद बाकी लैंग्वेज पेपर को रखा गया है ग्रुप बी में। इसके बाद ग्रुप ए में हिस्ट्री है, फिलोसफी है, म्यूजिक है, ये सारे सब्जेक्ट आपको ग्रुप ए में देखने को मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं प्यारे दोस्तों कि आपका एग्जाम जो है किस तिथि से प्रारंभ होने वाली है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बात की जा रही है पहले ऑनर्स पेपर की। तो ऑनर्स पेपर वाले बच्चे पहले देख लेते हैं, आपका एग्जाम जो है तेरह जनवरी से प्रारंभ है। तेरह जनवरी को जो है ग्रुप ए वाले और ग्रुप बी वालों का एग्जाम है, ठीक है। ग्रुप ए वालों का जो है फर्स्ट सिटिंग में एग्जाम है तेरह तारीख को, तेरह जनवरी को, और ग्रुप बी वालों का सेकंड सिटिंग तेरह जनवरी को एग्जाम है। तो प्यारे दोस्तों ग्रुप ए में मैंने रखा था हिस्ट्री, फिलोसफी, म्यूजिक वगैरह वगैरह। तो ग्रुप ए वालों का एग्जाम जो है तेरह जनवरी को है, तीसरा पेपर फर्स्ट सिटिंग में, यानी कि साढ़े नौ बजे से आप सभी का एग्जाम प्रारंभ है। इसके बाद ग्रुप बी वालों का भी तीसरा पेपर है। ग्रुप बी में जैसे sociology, economics, rural economics, Hindi, Maithili, Sanskrit, Urdu, Persian, Bengali, तो इनका भी तीसरा पेपर होगा तेरह जनवरी को, ठीक है, सेकेंड सिटिंग में। इसके बाद पंद्रह जनवरी को जो है ग्रुप सी वालों का एग्जाम है, political science, psychology, geography, home science, anthropology का एग्जाम जो है फर्स्ट सिटिंग को पंद्रह जनवरी को है फर्स्ट सिटिंग में, ठीक है, तीसरा पेपर। इसके बाद ग्रुप डी वालों का, ग्रुप डी वालों का जो है पंद्रह जनवरी को सेकेंड सिटिंग में है तीसरा पेपर। तो फिजिक्स के यहाँ पर फिजिक्स देख लेते हैं, बोटनी देख लेते हैं, जूलॉजी, मैथमेटिक्स, एस्थेटिक्स, इनका जो एग्जाम पंद्रह जनवरी को सेकेंड सिटिंग में है प्यारे दोस्तों। इसके बाद हम यहाँ पर देख लेते हैं सत्रह जनवरी को, जी हाँ सत्रह जनवरी को ग्रुप ए वालों का चौथा पेपर होगा, यानी कि आखिरी पेपर ऑनर्स का होगा फर्स्ट सिटिंग में। जी हाँ सत्रह जनवरी को ग्रुप ए वालों का चौथा पेपर। इसके बाद ग्रुप बी वालों का जो होगा सेकेंड सिटिंग में चौथा पेपर होगा सेकेंड सिटिंग में सत्रह जनवरी को, ठीक है। इसके बाद ग्रुप अट्ठारह यानी कि अट्ठारह जनवरी को जो है ग्रुप सी वालों का चौथा पेपर होगा फर्स्ट सिटिंग में। इसके बाद अट्ठारह जनवरी को ग्रुप डी वालों का चौथा पेपर होगा सेकेंड सिटिंग में। तो ऑनर्स में यदि कोई दिक्कत हो तो मुझे फिर से कमेंट करके बताना।
इसके बाद बात कर लेते हैं प्यारे दोस्तों सब्सिडरी पेपर का, सब्सिडरी या जनरल पेपर का, ठीक है, सब्सिडरी या जनरल पेपर का। तो 19 जनवरी से आप सभी का सब्सिडरी या जनरल पेपर जो है प्रारंभ है, ठीक है, कान खोल को सुन लीजिए। इसके बाद 19 जनवरी को रूरल इकोनॉमिक्स होगा फर्स्ट सिटिंग में, ठीक है। इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं सेकेंड सिटिंग में पॉलिटिकल साइंस होगा, ठीक है, यही दो एग्जाम है। इसके बाद 21 जनवरी को मैथमेटिक्स होगा आर्ट्स वालों का, इसके बाद साइंस वालों का भी मैथमेटिक्स होगा, ठीक है, फर्स्ट सिटिंग में, और साइकोलॉजी होगा सेकेंड सिटिंग में, और जूलॉजी होगा सेकेंड सिटिंग में, ठीक है, इक्कीस जनवरी को। इसके बाद फिलोसफी जो है फर्स्ट सिटिंग को होगा बाईस जनवरी को, बाईस जनवरी को जिनका फिलोसफी है सब्सिडरी में उनका होगा फर्स्ट सिटिंग में, ठीक है, जिनका हिस्ट्री है सब्सिडरी में उनका होगा सेकंड सिटिंग को बाईस जनवरी को, ठीक है। इसके बाद सोशियोलॉजी की बात करें जनवरी चौबीस जनवरी को होगा आप सभी का फर्स्ट सिटिंग में जिनका सब्सिडरी है। यदि आप इकोनॉमिक्स रखे हो सब्सिडरी में तो आप सभी का जो है चौबीस जनवरी को होगा सेकंड सिटिंग में, और जो इनका केमिस्ट्री है सब्सिडी में इनका भी जो है चौबीस जनवरी को होगा सेकंड सिटिंग में, ठीक है, क्लियर। इसके बाद पच्चीस तारीख को होगा होम साइंस, ठीक है, पच्चीस तारीख को जिनका सब्सिडरी है होम साइंस में उन, उनका जो है फर्स्ट सिटिंग में होगा, जिनका जियोलॉजी है, इसके बाद जिनका जियोग्राफी है उनका भी जो होगा सेकंड सिटिंग में, ठीक है, यहाँ पर क्लियर है। इसके बाद प्यारे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप सभी, तो यहाँ तक आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं हुई होगी, यदि दिक्कतें होती है तो मुझे कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। बाकी सब बच्चे सब्जेक्ट तो आप खुद ब खुद समझ ही सकते हो, नहीं यदि समझने में दिक्कत हो तो मुझे कमेंट करके बताना, या Description में टेलीग्राम का लिंक है वहाँ भी आप समझ सकते हो। अब बात रहा पीडीएफ, जी हाँ, एग्जाम इतना नज़दीक आ चुका है, आपको नोट्स कहाँ से मिलेगा? नोट्स जो है हमारे टेलीग्राम से मिलेगा। टेलीग्राम आप सभी ज्वाइन कर लो, वहाँ आपको पीडीएफ के फॉर्म में सभी सब्जेक्ट के नोट्स देखने को मिलेंगे। तो मिलते हैं।
आप सभी छात्रों ने अपने परीक्षा कार्यक्रम को काफ़ी अच्छे तरीके से समझा। अब एक सवाल आता होगा, सर admitcard का क्या होगा? तो admitcard जो है आप सभी का ऑनलाइन download किया जाएगा। जैसे कि तेरह तारीख से परीक्षाएं हैं और आज कितना है, दो तारीख। आप सभी के पास कितने दिन बचते हैं, ग्यारह दिन। ग्यारह दिन यानी कि एक सप्ताह पहले बोले तो आप सभी का admitcard जो है पाँच या छः जनवरी को इस चैनल के माध्यम से मैं लाइव download करके आप सभी को दिखाने का काम करूंगा। तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। admitcard अभी फ़िलहाल download नहीं किया जा रहा है, परंतु पाँच या छः जनवरी को download किया जाएगा और हम आपको इस चैनल के माध्यम से रूबरू करने का काम करेंगे। अब बात आती है परीक्षा सेंटर लिस्ट क्यों नहीं दिखा रहे सर? तो प्यारे दोस्तों कुल मिला के तीन जिलों में ये परीक्षाएं आयोजित होने वाली है। परीक्षा जैसे कि मधेपुरा, सहरसा और सुपौल, ठीक है। परंतु अभी तक अभी तक परीक्षा सेंटर लिस्ट नहीं प्रकाशित किया गया है। जैसे ही प्रकाशित किया जाएगा इस चैनल के माध्यम से आपको बताने का काम किया जाएगा, ठीक है, इस चैनल के माध्यम से आपको बताने का काम किया जाता है। तो आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लो यार, क्योंकि वहाँ पे इतने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं और इस चैनल के माध्यम से इतने सारे बेनिफिट मिल रहे हैं, तो सब्सक्राइब तो एक बनता है।